हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का सात मार्च को, ठीक है, सात मार्च को सामाजिक विज्ञान का पेपर होने वाला है। जो पेपर आप सभी को कराएंगे, इसी प्रकार का पेपर आप सभी को बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा। ये 2024 का एक प्रकार का viral paper है। इस पेपर का संपूर्ण हल आप जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स देखिए, सामाजिक विज्ञान से आप बोर्ड के एग्ज़ाम में यदि अच्छे प्रकार से कॉपी लिख के आते हैं तो आप सत्तर में पैंसठ नंबर आसानी से पा सकते हैं। तो आप वीडियो को देख लीजिए और किस प्रकार का प्रश्न बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है इसको आप पहले से तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए, आपका जो पेपर का कोड है आठ सौ पच्चीस ई वाई है, ठीक है। यहाँ पे पेपर को हल करने के लिए जो समय मिलता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा और आपका जो पेपर होगा सत्तर नंबर का रहेगा, ठीक है। जितने भी ज़िले हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं, इस पेपर को आप ज़रूर देख के बोर्ड के एग्ज़ाम में जाइएगा। आपको इस पेपर से मैक्सिमम क्वेश्चन बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। देखिए, यहाँ पे कुछ इसके नोट दिए गए और निर्देश दिए गए हैं, ठीक है, जिसको आपको पहले से जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। देखिए, यहाँ पे नोट में क्या है कि पंद्रह मिनट का जो समय रहता है प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय मिलता है। इस प्रश्न पत्र को आप ध्यान से पंद्रह मिनट पढ़िएगा। पढ़ने के बाद ये डिसाइड कीजिएगा कौन सा क्वेश्चन आ रहा है। जो क्वेश्चन आपको आएगा उसको आप सबसे पहले उत्तर पुस्तिका पे लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पे इसके निर्देश दिए गए। पहला निर्देश यही है कि सभी प्रश्न, जितने भी प्रश्न रहेंगे आपको हल करना जरूरी है। सेकंड है कि इस प्रश्न पत्र में दो खंड होंगे, खंड अ होगा और खंड ब होगा, ठीक है। खंड अ में जो एक अंक का बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, इस बीस बहुविकल्पी प्रश्न का जो उत्तर आपको देना है ओ एम आर सीट पर देना रहता है, ठीक है। ओ एम आर सीट पर आप इसका उत्तर देंगे। खंड अ में प्रत्येक प्रश्न का निर्देश पढ़कर केवल प्रदत्त ओ एम आर उत्तर पत्र पर ही उत्तर दें। ओ एम आर उत्तर पत्र पर उत्तर देने के पश्चात उसे आपको काटना नहीं है, इरेजर नहीं करना है, न वाइटनर का प्रयोग। इन सभी का प्रयोग यदि एक बार उत्तर ओ एम आर सीट पर लिख देते हैं तो आपको किसी प्रकार का काट पीट उस पर नहीं करना रहेगा, ठीक है। अगला निर्देश बताया गया है कि प्रश्न के अंक उसके सम्मुख निर्धारित किए रहते हैं। अब देखिए, यहाँ पे खंड ब है। खंड ब में पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेगा। इस वर्णात्मक प्रश्न को जो उत्तर पुस्तिका बोर्ड के एग्जाम मिलेगा, आप उस पर उत्तर पुस्तिका पे आप लिखना रहता है, ठीक है। इसमें भी वर्णात्मक फर्स्ट रहता है, वर्णात्मक सेकंड रहेगा और मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न आपको मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे खंड ब है, सभी प्रश्नों को उत्तर एक साथ ही करना है, ठीक है।
प्रथम प्रश्न पत्र से आरंभ कीजिए, अंतिम प्रश्न पत्र तक करते जाइए। जो प्रश्न ना आता हो उस पर आपको समय नष्ट नहीं करना है, ठीक है। इसलिए निर्देश को पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। निर्देश पढ़े रहेंगे तो आपको पता रहेगा कि आपको प्रश्न पत्र में करना क्या है। अगला है कि दिए गए मानचित्रों को उत्तर पुस्तिका के साथ मजबूती से संलग्न करना है। जो मानचित्र रहेगा आपको, जो उत्तर पुस्तिका रहेगा उसी में आपको बांधना रहता है। दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र के स्थान पर अलग से प्रश्न नाइन ए और नाइन बी लिखने के लिए दिया जाता है, ठीक है। ये इसके कुछ मुख्य निर्देश दें, बोर्ड के एग्जाम में आप जरूर मुख्य निर्देशों को जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न को हल करते हैं। देखिए खंड अ स्टार्ट होता है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका पहला नंबर का प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा 1804 के नेपोलियन कोड में नहीं जोड़ा गया, यानी कि यहाँ पे 1804 में नेपोलियन कोड में क्या नहीं जोड़ा गया है। ऑप्शन देखिए, जन्म से प्राप्त विशेष अधिकार को नहीं जोड़ा गया है, सामंती व्यवस्था का अंत, संपत्ति का अधिकार, कानून के समक्ष समानता। तो देखिए 1804 के नेपोलियन कोड में जो जोड़ा नहीं गया था, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला होगा, जन्म से प्राप्त जो विशेष अधिकार थे, ठीक है, इसे 1804 के नेपोलियन कोड में नहीं जोड़ा गया था, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। दूसरा नंबर का प्रश्न क्या है, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, ठीक है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, तो सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ उन्यासी, सत्रह सौ नवासी, सत्रह अट्ठारह सौ नवासी। देखिए फ्रांस की जो क्रांति हुई थी, ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, फ्रांस की क्रांति जो हुआ था सत्रह सौ नवासी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसे ओ एम आर सीट पे आपको इसका आंसर देना होगा, ठीक है। तीसरा नंबर का देखिए, अट्ठारह सौ इकसठ में एकीकृत इटली का सम्राट किसे घोषित किया गया, ठीक है। 1861 में जो एकीकृत जो इटली का सम्राट था किसे घोषित किया गया था? ऑप्शन है इमैनुअल द्वितीय को, जूसेपी मेत्सिनी को, विलियम प्रथम को या जूसेप गैरिबाल्डी को, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब होगा इमैनुअल द्वितीय को। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही हो जाएगा कि 1861 में एकीकृत इटली का सम्राट किसे घोषित किया गया था, तो इमैनुअल द्वितीय को। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका, ए वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा, देखिए अगला नंबर क्या है आपका, चौथा नंबर का, कि बेल्जियम कहाँ स्थित है, यानी बेल्जियम कहाँ पे स्थित है, अफ्रीका में, एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में या यूरोप में, ठीक है। देखिए बेल्जियम जो है आपका कहाँ पे स्थित है, तो बेल्जियम आपका यूरोप महाद्वीप में स्थित है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए पांचवा नंबर का, उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था, ठीक है।
ऑप्शन है कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पाद होना, अत्यधिक निवेश, बैंकों का निजीकरण, उद्योगों की संख्या में वृद्धि। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आप कि क्या है कि उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है, उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था। ठीक है, देखिए इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा, कृषि के क्षेत्र में अधिक उत्पाद। ठीक है, अगला नंबर देखिए छठवां नंबर का कि अफ्रीका में रिंड पेस्ट क्या था, यानी कि यहाँ पे बताना है कि जो अफ्रीका में रिंड पेस्ट था क्या था, एक जानवर, एक घटना, एक खेल या एक बीमारी। तो अफ्रीका में जो रिंड पेस्ट था एक क्या था, बीमारी था। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले नंबर के प्रश्न को देखते हैं। सातवां नंबर का देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सूची का विषय नहीं, यानी कि राज्य सूची का विषय नहीं है यह बताना है। जैसे मुद्रा हो गया, विदेशी कार्य हो गया, बैंकिंग हुआ, व्यापार हुआ। तो राज्य सूची का जो विषय है विदेशी कार्य जो होता है केंद्र सरकार के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि राज्य सूची का विषय नहीं है तो विदेशी कार्य नहीं है। अगला नंबर देखिए आठवां नंबर का कि निम्नलिखित में से संघात्मक शासन कहाँ नहीं है। यहाँ पे बताना है संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है, भारत में, श्रीलंका में, बेल्जियम में या संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो संघात्मक शासन जो है आपका कहाँ पे नहीं है, तो संघात्मक शासन आपका बेल्जियम में नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगला नंबर देखिए नौ नंबर का कि निम्नलिखित में से किसका संबंध लोकतंत्र से नहीं है। यहाँ पे बताना है कि लोकतंत्र से संबंधित नहीं है। जैसे ऑप्शन है स्वतंत्र और निष्पक्ष, उत्तरदायी शासन, कानून के समक्ष समानता, बहुसंख्यकों का शासन। ठीक है, यहाँ पे पूछा है लोकतंत्र से संबंधित कौन सा नहीं है, तो लोकतंत्र से जो संबंधित है आपका कौन सा नहीं है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बहुसंख्यकों का शासन। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए दसवां नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सी संघात्मक शासन की विशेषता नहीं है। संघात्मक शासन की विशेषता अब यहाँ पे बताना है कि कौन सा नहीं है। ऑप्शन है शक्तियों का वितरण, शक्तियों का केंद्रीकरण, सर्वोच्च न्याय न्यायपालिका या कठोर संविधान। तो संघात्मक शासन की विशेषता कौन सी नहीं है, यहाँ संघात्मक शासन की जो विशेषता है कौन सी नहीं है, तो यह है शक्तियों का केंद्रीकरण। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए ग्यारह नंबर का, कपास की खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी उपयुक्त है। कपास की खेती के लिए ऑप्शन है लाल मिट्टी, लेटराइट, काली मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी। तो यहाँ पे देखिए कपास की खेती के लिए आप सभी को पता होगा कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सबसे उपयुक्त होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा।
अगला देखिए बारह नंबर का कि कर्तन एवं दहन कृषि, जिसे झूम कृषि के नाम से भी जाना जाता है, निम्नलिखित में से किस राज्य में अपनाई जाती है? ऑप्शन है राजस्थान में, उत्तर प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड। तो यहाँ पे देखिए कर्तन एवं दहन के खेती के बारे में पूछा है ना कि कर्तन एवं दहन खेती या कृषि झूम की कृषि कहाँ पे होती है? ये मिजोरम राज्य में होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। तो बारह का आपका क्या होगा? सी ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए तेरह नंबर का सवाल देखिए कि निम्नलिखित खनिजों में से कौन सा एक आधारभूत खनिज है? आधारभूत खनिज कौन सा है? इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा, लौह अयस्क जो होता है एक आधारभूत खनिज है। अगला नंबर देखिए चौदह नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा परंपरागत स्रोत है? परंपरागत स्रोत आपको बताना है जो परंपरा से चली आ रही है। देखिए कोयला, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा या ज्वारीय ऊर्जा। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही होगा। परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत जो आता है कोयला हुआ, पेट्रोल हुआ, डीजल हुआ, ये परंपरा से चली आ रही है। ये इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए पंद्रह नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? तो कच्चे माल के रूप में बॉक्साइट के रूप में क्या होता है? तो देखिए बॉक्साइट जो होता है, बस याद रखिएगा, बॉक्साइट जो होता है एल्युमिनियम का अयस्क होता है। तो बॉक्साइट किससे संबंधित है? एल्युमिनियम से। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, एल्युमिनियम। ठीक है, तो पंद्रह को हुआ सी। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सोलह नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विकसित देश है, यानी विकसित देश बताना है आपको कौन सा है। जैसे यहाँ पे ऑप्शन दिए भारत है, ब्राजील है, फ्रांस है या बांग्लादेश है। ठीक है, तो विकसित देश यहाँ पे बताना है कि कौन सा विकसित देश है। तो विकसित देश के अंतर्गत आता है फ्रांस। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर देखिए कि किसी देश के विकास को निर्धारित करने का आधार क्या है। ऑप्शन है स्वास्थ्य एवं शिक्षा का स्तर को देखा जाता है, प्रति व्यक्ति आय को देखा जाता है, व्यक्तियों की साक्षरता स्तर या इनमें से सभी। तो देखिए किसी देश के विकास को निर्धारित करता है, ये सभी जितने भी पॉइंट दे सभी निर्धारित करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप अट्ठारह नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण क्षेत्र के विकास का लक्ष्य है। ठीक है, यहाँ से ग्रामीण क्षेत्र के विकास का लक्ष्य किसे रखा गया है? जैसे नियमित कार्य को रखा गया है, उपज की उचित कीमत को रखा गया है, या बेहतर मजदूरी को रखा गया है, या इनमें से सभी को रखा गया है। देखिए ग्रामीण क्षेत्र के विकास का जो लक्ष्य रखा गया है, नियमित कार्य को भी रखा गया है, इसके अलावा उपज की उचित कीमत भी होना चाहिए और बेहतर मजदूरी भी होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो अट्ठारह का क्या होगा आपका? डी सही होगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का सवाल आप देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से किसको कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहते हैं, यानी कृषि एवं सहायक क्षेत्र किसे कहते हैं? जैसे प्राथमिक क्षेत्र को, द्वितीय क्षेत्र को, तृतीय क्षेत्र को, चतुर्थ क्षेत्र को।
तो देखिए कृषि को आपको पता है, कृषि को कहाँ पर रखा गया है, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। बीसवां नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष में उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया है ना? तो सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ऑप्शन देखिए 1976 में, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ छियासी या उन्नीस सौ छाछठ में। ठीक है, देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा कि उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम जो पारित किया गया था उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सवाल जो है आपके खंड ब है। खंड ब में जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। साथ में जो मानचित्र वाले सवाल है, मानचित्र वाले सवाल का आंसर आपको बताएंगे। यहाँ पे बस सवाल को आपको जल्दी जल्दी बता देते हैं, इन प्रश्नों को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। पहला नंबर है कि प्रौद्योगिकी ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को किस प्रकार बढ़ा बढ़ावा दिया है, उदाहरण सहित स्पष्ट करना है। चार नंबर का पेपर रहेगा और कितने शब्दों में आंसर देना रहता है, पचास शब्दों में। अगला है कि प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाली आर्थिक महामंदी का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा, टोटल चार नंबर का प्रश्न रहता है ये। अगला प्रश्न जो दूसरा नंबर का है कि भारत में संघीय शासन की किन्हीं दो विशेषताओं की विवेचना करना था। इसके अलावा सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यकता है, व्याख्या कीजिए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्नों को बता देते हैं। देखिए तीसरा नंबर का है कि भारत में कृषि उपयोग के प्रमुख प्रारूपों की विवेचना कीजिए। इसके अलावा प्रश्न था संसाधन नियोजन की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इस हेतु कोई तीन उपाय बताइए। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। अगला है कि आर्थिक गतिविधियों को रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर कैसे वर्गीकृत किया गया है। इसके अलावा प्रश्न तैयार करना एक राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो 2005 था उस पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना रहता है। इसके अलावा वर्णनात्मक जो सेकंड होता है इसमें प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर होता है डेढ़ सौ शब्दों में देना होता है और प्रत्येक प्रश्न छः छः नंबर का रहता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका जो है कि नेपोलियन कौन था, उसके सुधार क्या थे, उसके सुधारों का क्या प्रभाव पड़ा। इसके अलावा सविनय अवज्ञा आंदोलन का क्या अर्थ है, इसमें इसे क्यों चलाया गया, इसका क्या प्रभाव पड़ा था। ठीक है, अगले प्रश्न को देखिए। देखिए छठा नंबर का है कि भारत में कभी-कभी चुनाव जातियों पर ही निर्भर करते हैं, क्यों? इस स्थिति में छुटकारा पाने के सुझाव आपको बताना है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य शासन व्यवस्था से बेहतर माना जाता है, कारण सहित स्पष्ट कीजिए। इसके अलावा देखिए कौन सा प्रश्न है, किसी अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व होता है, समझाइए। इस प्रश्न को तैयार करना है। साथ में चावल की खेती हेतु उपयुक्त भौगोलिक दशाओं की विवेचना कीजिए तथा भारत में किन्हीं तीन प्रमुख उत्पादक क्षेत्रों का उल्लेख करना है। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए, वैश्वीकरण किसे कहते हैं? वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारकों की विवेचना करना रहता है। इसके अलावा उपभोक्ताओं के अधिकारों से आप क्या समझते हैं? उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की उपयोगिता की विवेचना कीजिए। टोटल छः छः नंबर का सभी प्रश्न था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न जो रहता है मानचित्र से संबंधित प्रश्न रहता है, इसका आंसर आपको बताएंगे। मानचित्र से संबंधित दस नंबर का दस नंबर का आपका प्रश्न रहता है, ठीक है। देखिए इसका भी भाग है नाइन ए और नाइन बी में, ये बटा है दो भागों में। नाइन ए जो रहता है ये पाँच नंबर का रहेगा और नाइन बी भी आपका कितना नंबर का रहता है, पाँच नंबर का रहता है, जिसे आपको मानचित्र पर करना रहता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पहला सवाल है कि वह स्थान जहां उन्नीस सौ सत्ताईस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, तो उन्नीस सौ सत्ताईस में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था वो हुआ था आपका मद्रास में, ठीक है, मद्रास। और मद्रास पड़ता कहाँ पे है, तो चेन्नई में पड़ता है। और चेन्नई कहाँ पर पड़ता है, तमिलनाडु में। तो आपको मद्रास को कहाँ पे दिखाना है, तो तमिलनाडु में दिखाइएगा मानचित्र पे, ठीक है। इसके अलावा देखिए देखिए अभी मानचित्र से संबंधित आप मानचित्र भरना नहीं आता है आप सभी को, तो आप जाके प्लेलिस्ट से सभी जितने भी मानचित्र से संबंधित प्रश्न कराएं उन सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए। आप बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि दस नंबर आपका कहीं नहीं गया, पूरा दस का दस नंबर आपको उसी वीडियो से आप सभी का बोर्ड के एग्जाम में आएगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ इसका आंसर बताते हैं, अब मानचित्र पे इसका प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। देखिए अगला है कि वह स्थान जहाँ गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया था, तो आप सभी को पता है कि कहाँ से प्रारंभ किया था, डांडी से। और डांडी है कहाँ पे, तो गुजरात में, ठीक है। डांडी कहाँ पे है, तो गुजरात में है। अगला प्रश्न देखिए कि वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था, तो सूती मिल श्रमिकों ने कहाँ सत्याग्रह किया था, तो अहमदाबाद से किया था। कहाँ से, अहमदाबाद से। और अहमदाबाद पड़ता कहाँ पे है, गुजरात में। कहाँ पे है, गुजरात में है। अगला देखिए कि वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो आप सभी को पता है कहाँ से हुआ था, तो अमृतसर हुआ था। और अमृतसर जो कहाँ पे पड़ता है, पंजाब में पड़ता है, ठीक है। अमृतसर कहाँ पे पड़ता है, पंजाब में। अगला देखिए प्रश्न क्या है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन का उद्घोषणा हुआ था, तो कहाँ से उद्घोषणा हुआ था, तो देखिए ये उद्घोषणा हुआ था कलकत्ता से। कहाँ से हुआ था, कलकत्ता से। और कलकत्ता है कहाँ पे, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है, ठीक है। जितने भी प्रश्न बताए हैं इनको मानचित्र पे आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए नाइन बी का, ठीक है, दिए गए भारत के मानचित्र पर आपको क्या करना दर्शाना रहता है। जैसे देखिए राजस्थान की राजधानी को चिन्ह द्वारा दिखाना रहता है, ठीक है, मानचित्र पे। सभी मानचित्र वाले प्रश्न आपको हल कराए हैं, अभी तक नहीं देखे हैं तो जाके वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो राजस्थान की राजधानी कहाँ पे है, तो राजस्थान की राजधानी आप सभी को पता है कि जयपुर है। क्या है, राजस्थान की राजधानी जयपुर दिखाना था। महानदी पर निर्मित एक बांध चिन्ह द्वारा दिखाना था। तो महानदी पर कौन सा बांध बना है, तो ये बना है आपका हीराकुंड बांध। कौन सा है, हीरा कुंड बांध, तो इसको आप दिखा दीजिएगा मानचित्र से हीराकुंड बांध को। अगला देखिए, उत्तर भारत की एक प्रमुख नदी चिन्ह द्वारा दिखाना था। तो उत्तर भारत की एक नदी क्या है? गंगा है, यमुना है, कोई भी नदी दिखा सकते हैं तो गंगा दिखा दीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का चिन्ह द्वारा दिखाना था। तो आप सभी को पता है क्या है, तारापुर है, तारापुर जो महाराष्ट्र में पड़ता है। इसके अलावा आप कलपक्कम भी दिखा सकते हैं, कलपक्कम कहाँ पे है? तमिलनाडु में। तो ये सभी परमाणु ऊर्जा केंद्र है। इसके अलावा नरोरा भी दिखा सकते हैं, कहाँ पे है? तो ये है आपका उत्तर प्रदेश में। तो जितने भी परमाणु ऊर्जा केंद्र है उसमें से किसी एक को ही आप इस चिन्ह के द्वारा दिखाना रहता है मानचित्र पे, ठीक है। अगला देखिए, दक्षिण भारत में कहवा उत्पादक कोई एक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना रहता है। तो देखिए कहवा उत्पादक कहाँ पे दिखाएंगे? तो ये दिखाइएगा कर, कहाँ पे? कर्नाटक में, ठीक है। कर्नाटक में आप कहवा उत्पादक क्षेत्र को इस चिन्ह के द्वारा दिखाना था। तो जैसे बताएं, ये आपको क्या करना रहता है, मानचित्र पे दिखाना रहता है। अभी मानचित्र आपको भरने का तरीका नहीं पता है तो आप प्ले लिस्ट से जाके सभी वीडियो को आप देख सकते हैं कि मानचित्र पे कैसे सभी को प्रश्नों का आंसर दिखाना रहता है, ठीक है। तो जितने भी आपके सामाजिक विज्ञान के पेपर में क्वेश्चन पूछे गए थे सभी आपको बताएं। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा और मैक्सिमम क्वेश्चन आपको बोर्ड में हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि आपको देखने के लिए मिलता है। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार का प्रश्न पत्र से संबंधित जितने भी वीडियो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सभी का हल आप डिटेल में देखा कीजिए और जितने भी प्रश्न कहते हैं कि इन प्रश्नों को आप पढ़ लीजिए तो उन प्रश्नों को आप ज़रूर पढ़ा कीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।